परमसकार्योक जासंग जी सारी ही आखिये तांसिर सागूर जजी सिंग जी रस्णानु पवीत्तर करिये फिर तो आखिये तांसिर सागूर उदे सिंग जी आज दे साखी दा टाइटल है आए अनक जनम प्रामसरनी उधर देहे अंद कूपते लावो अपनी चरनी हो सकदा है कि कदी किसे तपस्या करन वाले तपस्वी कोलों किसे राबदे प्यारे नूं किसे किसम दा कष्ट पहुंचाया गया होगे अटे उसनों स्राप मिल गया होवे कि जा तु जनम रंदे चक्कर वीच प्यार है फिर उसने निमाने होके बक्षबंदी वास्ते तरले किते हों अटे अकालपुरक ने उसनों सागुजग्जी सिंग जीदे जामे वीचा के बक्षबंदी दा इकरार किता होवे गुर्बानी दस्दी है कि अन्तवेले जेड़ा प्राणी नारायन नुँ याद करे ओं मुकत हो जान्दा है फिर जेड़ी आत्मा अकालपुरक दे सर्गुण सुरूप दे चर्णा ते नमशकार कारके शरीर द्यागे वो जुरूर अत उत्तम पद्वीनु प्रापत करनवाली किसी तपस्वी दी आत्मा ही हो सकती है इस साब कुछ दे लिखन दा कारण अंतर जामी सर्गुर जी दी किरपा दर सौन्दी सन 1922 दी एक वारता है अकालपुरक सर्गुज जी सिंग जी दे उस समेदे आंग रख्यक दस्ते दे एक संत जोगा सिंग जी मस्तानगड होई एक अखी वेखी वारता इस तरह दस्देहन सच्चे पाश्य जी आसा दिवार दे पोग तो बाद सिखा दे ग्रेवी के चरण पौन तो बाद वापस मस्तानगड वीके आगए सन समाल आग पाग साट्टे ग्यारवजे दासी सन जोगा सिंग जी राइफल लेके डेरी वीच ड्यूटी ते सन सच्चे पाश्य जी उपर चुबारे वीच सन अचानक सच्चे पाश्य जी ने चुबारे तो सन जोगा सिंग जी नो आवाज मारी कि जोगा सिंग थल्ले कोई गड़ी खड़ी होई है कि नहीं संची ने अर्ज किती कि जी ग्रीब नी वाज इस समय आपनी ता कोई गड़ी नहीं खड़ी पर एक सिंग ने आपनी नमी जीप वीच आप जी ते चर्ण पौन लेई जीप बाहर खड़ी किती होई है संची पाश्य जी ने उकम किता कि जा फिर ओदे कोलो चाबी फाड़ी फाड़ी नाले पुच्छा कि इस वेले कोई होर भी सिख एत्थे है कि नहीं संथा ने अर्ज किती कि सामने कमरे वीच संथ गुर्देव सिंग मदार ती संथ अवतार सिंग जी बैठे वे हन संची पाश्य जी ने उकम किता कि ओना नुकै कि ओ दोवे ही मेरे नाल चलन वास्ते आजान संथ जिनना चेर चाबी लेके आए ओनने चेर वीच संची पाश्य जी चुमारे तु थले आगे संथ अटे संथ जोगा सिंग जी कोलो चाबी लेके आप ड्राइविंग सीट ते बैठके अटे ओनना तीनना सिखा नुकै कि तुसी छेटी छेटी जीप वीच बैठ जाओ सचे पाश्य जी ने गड़ी स्टार्ट कारके डेरे तो बार गड़ी अटे मिर्जापूर थेड़ अकवाल चाल पए थेड़ते जाके जित्ते निम्बुआ ना भाग सी उस तो थोड़ी पिछे गड़ी खलार के संथ जोगा सिंग जी नुकै कि तुसी अटे गड़ी कोल ठ सारी टीम उत्ते बीना आसन विचाए बैड़ गे अटे दूहां सिखा नु सज्जे खब्बे बठालया संसो जोगा सिंग जी दास देहान कि थोड़ी समी बार अचानक उन्नानु बड़ी उच्ची शाँ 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 आदी अवाज सुनाई दिती ओ आवाज सुनके डार ग ओ सरप बड़ा मोटा कोई तीन चारल गाज लंबा सि उन्नानु याद आया कि एते इच्चादारी सरप है इस सरपनु उन्ना नेवी अते होर कई लोका नेवी वेख्या सि उकई रूपतार लेंदा सि कदी फूल कदी कोडाते होर कई कुछ बान जानदा सि लोकी उस तो उस आनने शुरू कार देती सचे पाश्या जी ता सचे पाश्या जी दा आते दोहं सिखाला त्यां जरोदर गया तो समझ गई कि एता इच्चाया नारी सरप है वो दो में सिक खड़े हो गें, पर सच्चे पाश्या जी ने इशारे नाल दो नानू बैठन लई क्या, सच्चे पाश्या जी ने संट जोगा सिंग्जीनू इशारे नाल चूपरेन लई क्या, इन्नी चीरनू साप रिडदा रिडदा पाश्या जीवाल जाल प्या, सच्चे उत्ते नू चड़ लागबया गोड़े तो हुंदा होया सजी काच दे थल्ले हुंदा होया खब्बे मोड़े ते चाड़ गया ओथे हुंदे होये गोड़े राही हुंदा होया खब्बे चरणू नमस्कार कारके थल्ले उतर आया थल्ले उतर के सचे पाशा जी अग्ये नमस्कार कारके एक दम अलोप हो गया औस तो बाद ओ किसे नू नहीं दिसया ओनू ता पता ही नहीं केड़े केड़े जनमा वीच पटक पटक के मुक्ती मिली होवेगी पाठक जी जदो वो इनना वड़ा सरब सारगुर्जी दे शरेर दे उत्ते एक पास से तो चाड़ के दुझे पास से उत्रया होवेगा उस नजारे न उत्यान मगन होके सोचो कि वो नजारा किनना दिल का बाउ होवेगा जे कोई कमजोर दिल वाला देखदा ता हो सकदा सी कि ओ सै ही न सकदा पर तान हन अकाल पुरगदा अवतार सागुर्जी सेंग जी ओ ता आप नारायन कलातार जग में परवर्यों हन आओ ना बेयान पास्चा जी दे चर्णा ते निमाने होके नमस्कार कार लेए तांसी विसागु जग जी सेंग जी